हेलो दोस्तों, मैं शोभित कुमार चौधरी आपका वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल accounts haveli पर। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, मज़े में होंगे, घर पे होंगे, सुरक्षित होंगे। दोस्तों अब हम स्टार्ट कर देते हैं अपनी प्रैक्टिस क्वेश्चंस की। अभी तक हमने कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क किया था, goodwill के सारे मेथड्स को पढ़ा था, उससे पहले इंटरेस्ट ऑन कैपिटल और पार्टनरशिप के फंडामेंटल जिनको बोला जाता है या बेसिक ऑफ पार्टनरशिप जिनको बोलते हैं वो हम कंप्लीट करके आए हैं। तो अभी तक हमने क्या किया है मेरे बच्चा, अभी तक हमने सारे कॉन्सेप्ट्स को कवर किया है, क्वेश्चंस अभी हमने कवर नहीं किए थे। अब मैं क्या करने वाला हूँ, जितनी भी वीडियो अब मैं आपको प्रोवाइड करूँगा, जितना कॉन्सेप्ट मैं अभी तक आपको करवा चुका हूँ उन सभी पे मैं क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराऊँगा। वो क्वेश्चंस क्या होंगे, पेपर के टाइम में क्या होता है, मैं देखता हूँ कि मेरा बच्चा टेन ईयर्स की तरफ भागता है। जब बोर्ड के एग्ज़ाम आते हैं तो मैं पहले से कह के चलता हूँ कि जब आप कोई इंडिविजुअल टॉपिक पढ़ रहे हैं तो उसके बोर्ड के क्वेश्चंस आपको वहीं ख़त्म कर देने चाहिए, वहीं पे हमें उनकी प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए। पेपर टाइम पे आप करने बैठेंगे तो ज़्यादा अच्छा नहीं है, इफेक्टिव नहीं है माना जाएगा। प्रैक्टिस के तौर पे हम वहाँ भी करेंगे, लेकिन वहाँ हम उसको फिर रिवीजन बोलेंगे ना। तो बोर्ड में किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, ऐसे क्वेश्चन को हमें पहले से ख़त्म करके चलना चाहिए। बाकी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस मैं आपको करा ही रहा हूँ। आप smart classes learning app play store से आप डाउनलोड करके वहाँ से हमारी क्लासेस देख सकते हैं और अपनी कुछ फ्री क्लासेस वहाँ पर हैं, अवेलेबल हैं, साथ में पेड क्लासेस भी अवेलेबल हैं। जैसा आपको अच्छा लगे आप ऐसे देख सकते हैं। साथ में यूट्यूब पर हम क्या करने वाले हैं, लास्ट टेन ईयर्स के जितने भी क्वेश्चंस आए हैं उन सबको कवर करने वाले हैं। That means कि goodwill के जितने भी लास्ट टेन ईयर में वैल्यूएशन से रिलेटेड जितने क्वेश्चन आए मैं वो सारे कवर करूँगा मेरे बच्चा। इसके बाद मैं क्या करूँगा, जितना हमने बेसिक और पार्टनरशिप किया था उसके बोर्ड में टेन ईयर्स के जितने क्वेश्चन आए होंगे वो कवर कर लूँगा। टेन ईयर का क्वेश्चन करने का मतलब ये होता है कि आपने अपना fifty percent margin, safety margin set कर दिया, यानी कि आसानी से आप पेपर को टैकल और हैंडल कर पाएंगे अगर टेन ईयर्स को आप अच्छे से कर लेते हैं। तो गाइज बिना क्वेश्चन आंसर की प्रैक्टिस के कुछ होने वाला है नहीं, इसलिए टेन ईयर्स की हम प्रैक्टिस करेंगे, ये क्वेश्चंस करेंगे ताकि हम इजीली अपना एक जो एग्ज़ाम है वो ईजिली एज कर पाएँ, आसानी से अच्छी स्ट्रेटजी बना के उसको एज कर पाएँ। तो स्ट्रेटजी में ये होता है कि टेन इयर्स के क्वेश्चंस हमें ज़रूर करने चाहिए। तो वो टेन इयर्स के क्वेश्चन मैं आपको यहाँ कंप्लीट करा दूंगा, पूरा यूट्यूब पे आपको मिलेगा टेन ईयर के क्वेश्चन, हर टॉपिक के टेन ईयर के क्वेश्चन करेंगे। फिलहाल हम goodwill के टेन इयर्स ख़त्म करेंगे, उसके बाद अपना बेसिक्स पे चले जाएंगे, बेसिक्स ऑफ पार्टनरशिप वहाँ ख़त्म करेंगे, फिर फर्दर अपना आगे प्रोसीड करना स्टार्ट कर देंगे। ठीक है बेटा, तो जल्दी से देखिए एक क्वेश्चन, ये आपकी स्क्रीन पे एक क्वेश्चन है, इसको जल्दी से रीड आउट की करिए। और ये क्वेश्चन बेटा 2019 में आया हुआ goodwill का क्वेश्चन है, Valuation Of Goodwill का 2019 में ये क्वेश्चन आया था। क्या है क्वेश्चन, मैं रीड आउट करता हूँ, मैं रीड आउट करूँगा, आपको नोट डाउन करने का टाइम भी उससे मिल जाएगा। The capital of the firm of Anju and Beenu.
is rupees ten lakh and the market rate of interest is पंद्रह परसेंट। वो कह रहा है कि जो अंजू एंड बीनू साहब हैं उन्होंने दस लाख रुपए कैपिटल दोनों ने मिलकर लगा रखी है और मार्केट वैल्यू पंद्रह परसेंट, ये हमने बोला था ना rate of return, rate of interest या नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न उसी को बोलते हैं। मीन्स इन लोगों को पंद्रह परसेंट नॉर्मली कमाने का अपॉर्चुनिटी है कि ये पंद्रह परसेंट कहीं से भी अर्न कर सकते हैं। ऐसे समझ सकते हो कि नॉर्मली कोई कंट्रीब्यूट करेगा या अपने पैसे किसी बिजनेस में इन्वेस्ट करेगा तो इजीली मार्केट में है कि पंद्रह परसेंट वो अर्न कर सकता है। सिंपल लैंग्वेज में ऐसे समझो कि अगर मैं बैंक में जमा करूंगा पैसे तो पंद्रह परसेंट का मुझे इंटरेस्ट मिल जाएगा, यानी कि मेरे पास अमाउंट को इन्वेस्ट करने के बाद पंद्रह परसेंट तक की अपॉर्चुनिटी है कि मैं आसानी से पंद्रह परसेंट अर्न कर लूँगा। सभी लोग इतना अर्न कर लेते हैं। Annual salary to the partners is rupees sixty thousand each. Partners को जो सैलरी देनी है वो साठ हज़ार रुपये की सैलरी हमें ईच पार्टनर को देनी है, यानी कि ए को भी सिक्सटी थाउजेंड की हम सैलरी देना है और हमने बी, ए बी मतलब अंजू और बीनू, मैं शॉर्ट में बोल रहा हूँ, बी मतलब बीनू को भी हमें सिक्सटी थाउजेंड की सैलरी देनी है उन लोगों को, यानी कि अप्रोबेशन का थोड़ा सा पोर्शन आ गया, हमें सैलरी उनको देनी पड़ेगी। The profit for the last three years were three lakh, three lakh sixty thousand and the four lakh twenty thousand. वो बोल रहा कि तीन साल के जो फर्म के प्रॉफिट हैं वो तीन लाख, तीन लाख साठ हज़ार और चार लाख बीस हज़ार, चार सौ बीस, चार लाख बीस हज़ार हैं, यानी कि फर्म ने पिछले तीन सालों में इतना प्रॉफिट कमाया है। अब करना क्या है, आगे क्वेश्चन कहता है goodwill of the firm is to be valued on the basis of two years purchase of the last three years average super profit. वो कहता है साहब जो प्रॉफिट दे रखे हैं पिछले तीन सालों के, इनकी हेल्प से आप एवरेज प्रॉफिट निकाल के super profit के बेसिस पे goodwill की कैलकुलेशन करके दिखाइए, और जो super profit आएगा उसको टू से मल्टीप्लाई करना है क्योंकि number of year purchase two दे रखा है। जल्दी से मुझे बताएं, जल्दी से कमेंट सेक्शन में मेंशन करके बताएं क्या फॉर्मूला होता है। जल्दी से मेरे बच्चों, जल्दी से, I am waiting, जल्दी से कमेंट करके बताएं क्या फॉर्मूला होता है goodwill की कैलकुलेशन करने का फ्रॉम super profit method. क्या फॉर्मूला होता था, एक बार मैं लिख देता हूँ, मैं लिख देता हूँ एक बार फॉर्मूला, फिर आपसे पूछूंगा कि क्या फॉर्मूला होता है। चलो मैं लिख देता हूँ, मैं लिखता हूँ फॉर्मूले में, चल जा भाई। Goodwill is equal to क्या हुआ करता था, super profit into number of year purchase. ये हमारा फॉर्मूला हुआ करता था मेरे बच्चों कि goodwill बराबर क्या होता था, super profit into number of year purchase. तो that means हमें क्या निकालना है अभी, अपने को इधर से super profit निकालना है। Number of year purchase two year question में गिवन है, मेंशन कर रखा है, तो इसकी तो ज़रूरत है नहीं, इसका तो कोई लपड़ा है नहीं, बस हमने क्या निकालना है, super profit. जल्दी से याद कराता हूँ एक बार फिर से मेरे बच्चा, super profit निकालने के लिए क्या करना पड़ता है हमें, हमें करना पड़ता है एडजस्टेड एवरेज प्रॉफिट में से हम माइनस करते हैं साहब normal profit. Adjusted average profit में से हम माइनस करते हैं नॉर्मल प्रॉफिट। जल्दी से मुझे बताओ कि नॉर्मल प्रॉफिट कैसे निकलता है। सर जितना इन लोगों ने कैपिटल एम्प्लॉयड किया होगा उसमें इनटू जितना रेट ऑफ रिटर्न या जितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलने वाला होगा इन्हें डिवाइडेड बाई हंड्रेड कर देंगे तो नॉर्मल प्रॉफिट आ जाएगा। सर एडजस्टेड एवरेज प्रॉफिट कैसे निकलेगा? सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, हमें अपने प्रॉफिट को एडजस्ट करना पड़ेगा। मतलब हमें अपने प्रॉफिट में प्लस करने पड़ेंगे नॉर्मल अब नॉर्मल लॉस, माइनस करने पड़ेंगे अब नॉर्मल प्रॉफिट, और माइनस करने पड़ेंगे कोई नॉर्मल एक्सपेंसेस जो अभी तक नहीं माइनस किए गए हैं। ऐसा करने के बाद हमारा क्या निकल के आएगा बेटा? ऐसा करने के बाद हमारा निकल के आएगा एवरेज एडजस्टेड एवरेज प्रॉफिट। अभी मैंने एक बार का किया, आप क्या करोगे, सब प्रॉफिट्स को ऐसे ही करोगे, फिर उन सब प्रॉफिट्स का आप क्या कर लोगे, सम कर लोगे। सम करने बाद उसको डिवाइड कर देंगे हम नंबर ऑफ ईयर परचेज के साथ, तो हमारा एडजस्टेड एवरेज प्रॉफिट निकल के आ जाएगा। ऐसे करने से हमारा एडजस्टेड प्रॉफिट आएगा। उन सभी एडजस्टेड प्रॉफिट का हम सम कर देंगे। सम करके जितने साल के प्रॉफिट है, जैसे क्वेश्चन में तीन साल के प्रॉफिट हैं तो तीन साल से अपन लोग डिवाइड कर देंगे, तो मेरे बच्चा क्या निकल के आ जाएगा, तो हमारा निकल के आ जाएगा adjusted average profit. Adjusted average profit को उठाकर यहाँ रखेंगे, नॉर्मल प्रॉफिट हमने निकाला ही है उसको माइनस कर देंगे। ये तो रिवीजन के लिए ताकि आपको याद हो जाए कैसे करते हैं। अब जल्दी सी मैं फास्ट फास्ट करके दिखाता हूँ कि हमें पेपर में स्टेप बाय स्टेप कैसे करना है। तो हम सबसे पहले लिखेंगे पेपर में, जब हम आंसर करेंगे मेरे बच्चा, तो हम सबसे पहले लिखेंगे कि हमारा कैपिटल एम्प्लॉयड हमें निकालना पड़ेगा। जैसे ही मैं कैपिटल एम्प्लॉयड निकालने की बात करता हूँ, मेरे दिमाग में आता है कैपिटल प्लस रिजर्व्स। मैंने देखा रिजर्व वगैरह दे नहीं रखे, टोटल कैपिटल दस लाख दे रखी है, तो वही हो जाएगा हमारा कैपिटल एम्प्लॉयड। कैपिटल एम्प्लॉयड की हेल्प से हम निकाल लेंगे एवरेज प्रॉफिट, जो कि कितना होगा टेन लाख का। जल्दी से क्वेश्चन में देखो, क्वेश्चन ने कितना बोला था, जल्दी से देखो और जल्दी से बताओ कितना परसेंट क्वेश्चन ने बोला था, पंद्रह परसेंट। यस, तो पंद्रह परसेंट अपॉन हंड्रेड, तो दैट मीन्स एक लाख पचास हजार। मीन्स दस लाख रुपए लगा के नॉर्मली लोग एक लाख पचास हजार कमा लेते हैं। अब हमें ये हम नॉर्मल मार्केट के हिसाब से बात कर रहे हैं कि हमारे जितना लगा के लोग कितना कमा लेंगे या हमारे जितना लगा के मार्केट से नॉर्मल अपॉर्चुनिटी कितनी है, नॉर्मली कोई भी आएगा इतना कमा के ले जाएगा। अब हम बात करते हैं कि हमें पहले निकालना है अपना एडजस्टेड प्रॉफिट। एडजस्टेड प्रॉफिट में हमने क्या करना पड़ेगा, चेक करके बताओ जल्दी से, हमें कितना कितना प्रॉफिट दे रखा है। जल्दी से मेरे बच्चा चेक करके बताओ कितना प्रॉफिट हमें गिवन है क्वेश्चन में। फास्ट फास्ट जल्दी से बता मेरे बच्चा कितना एवरेज प्रॉफिट हमें गिवन है क्वेश्चन में। एवरेज नहीं तो तीन साल का अलग अलग जो गिवन है, कितना कितना प्रॉफिट गिवन है, कितना है? थ्री लाख। ओके, पहले साल का गिवन है थ्री लाख। थ्री लाख में से हम माइनस कर देंगे। क्या माइनस करना है? कोई अगर अब नॉर्मल प्रॉफिट है वो माइनस करना है, और क्या करना है हमें प्लस करना है अगर कोई अब नॉर्मल लॉस है, माइनस करना है अगर कोई नॉर्मल एक्सपेंसेस है। तो क्वेश्चन में अब नॉर्मल प्रॉफिट या अब नॉर्मल लॉस तो गिवन नहीं है, लेकिन एक एक्सपेंसेस गिवन है नॉर्मल, और वो एक्सपेंसेस क्या है कि पार्टनर्स को सैलरी देनी है। तो मेरे बच्चा जो प्रॉफिट क्वेश्चन में गिवन होते हैं वो बिफोर अप्रोप्रिएशन होते हैं, और जो पार्टनर को सैलरी दी जाती है वो अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट का पार्ट होती है। इसका मतलब इन वाले प्रॉफिट से अभी तक सैलरी डिडक्ट नहीं हुई होगी, जबकि नॉर्मली ये सैलरी डिडक्ट करनी ही है क्योंकि पार्टनर्स लेंगे ही लेंगे। तो कितना करेंगे हम, हम बोलेंगे कि थर्टी थाउजेंड इस थ्री लाख में से हमें पार्टनर्स की सैलरी माइनस करनी है जो कितनी है सिक्सटी थाउजेंड ईच। तो कितना आएगा मेरे बच्चा, एक लाख बीस हज़ार, दोनों की एक लाख बीस हज़ार आ जाएगी। तो हमारा निकल के आ जाएगा एडजस्टेड प्रॉफिट पहले साल का। जल्दी से बताओ कितना आया, मैं लिख लूँगा फिर। सेकेंड ईयर का जल्दी से बताओ मुझे देख के कितना प्रॉफिट दे रखा है, थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड। वहाँ से भी मेरे बच्चा हम one lakh twenty thousand minus कर देंगे तो कितना आ जाएगा जल्दी से निकाल के बताओ। थर्ड ईयर का भी दे रखा है थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड, वहाँ से भी माइनस थ्री लाख सिक्सटी नहीं है, sorry four lakh twenty thousand, चार सौ बीस है। Four lakh twenty thousand minus एक लाख बीस हज़ार और निकाल लेंगे यहाँ से भी कितना, जल्दी से मुझे बताओ निकाल के कितना आया। तो कितना आया मेरे बच्चा, फर्स्ट का आया one lakh eighty thousand, second का आया two lakh forty thousand and third का आया कितना थ्री लाख। तो कुल मिला के अब हम क्या कर लेंगे, हमें निकालना है मेरे बच्चा एवरेज प्रॉफिट, या इसको बोल देते हैं एडजस्टेड एवरेज प्रॉफिट। तो एडजस्टेड हम कब करते हैं प्रॉफिट को, जब हमें कोई एडजस्टमेंट दे रखी होती है उसको सही करने के लिए, अब नॉर्मल हो प्रॉफिट या अब नॉर्मल हो लॉस, या कोई नॉर्मल एक्सपेंसेस जो अभी तक डिडक्ट नहीं किया गया हो या माइनस नहीं किया गया हो। सम कर लेंगे 180, 240 और 3 लाख, जल्दी से सम करके बताओ।
जल्दी से सम करके बताओ मेरे बच्चा, तुम बताओगे, सारी चीज तुम बताओगे, जल्दी से सम करके बताओ। तो कितना आया मेरे बच्चा? टोटल आया सात लाख बीस हजार, डिवाइड कर देंगे थ्री से, तो थ्री से डिवाइड करने के बाद कितना एडजस्टेड एवरेज प्रॉफिट आने वाला है? दो लाख चालीस हजार। ठीक है, नॉर्मली इजी बात है। एक चीज और ध्यान रखें, इस सारे काम की जगह आप एक ऑल्टरनेट तरीका और लगा सकते हैं। आप थोड़ा सा आपका काम आसान हो जाएगा। तो फिर सर आपने या भैया आपने पहले उस तरीके से क्यों नहीं करा, बताऊंगा कि मैंने क्यों नहीं किया उस तरीके से। तो आसान काम क्या हो सकता था हमारे लिए कि क्वेश्चन में जो हमें प्रॉफिट गिवन था हम कर लेते उस प्रॉफिट का सम। तो सम ऑफ प्रॉफिट कितना आता मेरे बच्चा? Three lakh plus three lakh sixty thousand plus four lakh twenty thousand. ये जो गिवन थे तीनों साल के प्रॉफिट, इन तीनों साल के प्रॉफिट का हम सम कर लेते। सम करने के बाद कितना आएगा जल्दी से मुझे बताओ, जल्दी से मुझे बताओ कितना सम आएगा मेरे बच्चा, जल्दी से। तो मेरे बच्चा कितना आएगा? तो आएगा दस लाख अस्सी हजार। जब हम सम करेंगे इसका तो आएगा कितना? दस लाख अस्सी हजार हमारी वैल्यू निकल के आएगी। फिर हम क्या करेंगे बेटा, इसका निकाल देंगे एवरेज प्रॉफिट। कैसे निकालोगे? दस लाख अस्सी हजार बटे तीन। बताइए मुझे कैसे निकालोगे? दस लाख अस्सी हजार को बटे तीन कर दोगे तो कितना आएगा? तीन लाख साठ हजार। कितना आएगा मेरे बच्चा? तीन लाख साठ हजार का एवरेज प्रॉफिट। अभी तक आपने इस एवरेज प्रॉफिट में से एडजस्टमेंट नहीं की है। अभी तक हमने क्या नहीं घटाया? एक लाख बीस हजार की सैलरी नहीं घटाई, एक लाख बीस हजार की सैलरी नहीं घटाई, तो हम डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं एडजस्टेड एवरेज प्रॉफिट तीन लाख साठ हजार में से माइनस कर देंगे सैलरी एक लाख बीस हजार की। कितना करेंगे बेटा? तीन लाख साठ हजार में से माइनस कर देंगे सैलरी एक लाख बीस हजार की, तो क्या आएगा बताओ? कितना आएगा मेरे बच्चा? दो लाख चालीस हजार। तो ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी निकाल सकते हो दो चालीस, और मेरे बच्चा ऐसे भी निकाल सकते हो दो चालीस। हुआ क्या है, फर्क क्या है? फैक्टराइजेशन का एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट लगा दिया कि हम क्या कर रहे थे, तीनों साल में से एक लाख बीस हजार घटा रहे थे, फिर उसका टोटल करके डिवाइडेड बाई थ्री कर रहे थे। तो इसका मतलब तो ये हुआ इस प्रॉफिट का भी एवरेज और इसका भी एवरेज अगर हम निकालें तो बात तो सेम आएगी। तो इसलिए हमने क्या किया, ऑल्टरनेट तरीके में इन तीनों का सम कर लिया। इन तीनों का सम करने के बाद में हमने इसका डायरेक्ट एवरेज कर लिया। अब ध्यान देना, जैसे ही मैंने एवरेज किया, एवरेज का मतलब होता है एक साल का प्रॉफिट लगभग, क्योंकि किसी साल प्रॉफिट कम होता है, किसी साल प्रॉफिट ज़्यादा होता है। अगर आपसे कोई ये पूछे कि आपके पेरेंट, पेरेंट्स, आपके पेरेंट कितनी मनी आपको देते हैं, पॉकेट मनी कितनी देते हैं, तो आप क्या बताओगे? एक होलसेल अमाउंट बताओगे कि हमें सौ रुपये लगभग मिल जाते हैं। लेकिन ऐसा हो सकता है किसी दिन सौ मिलते हों पॉकेट मनी के डेली, किसी दिन डेढ़ सौ मिलते हों, किसी दिन पचास मिलते हों, किसी दिन चालीस मिलते हो, तो आप उनको ऐसे तो गिनाओगे नहीं चार्ट बना के, अंकल चार्ट दे रहे हैं देख लो कितना मिलता है हमें pocket money. On an average बताते हैं, मार्क्स भी हम अपने ऐसे बताते हैं, तुम्हारे भाई के 90 परसेंट आए हैं तो इसका मतलब क्या सब में 90 आए ना, उसने एवरेज निकाल रखा है। जैसे टोटल नंबर निकाले, टोटल पांच सब्जेक्टों के इतने नंबर डिवाइडेड बाई पांच करके ऑन एन एवरेज एक सब्जेक्ट में इतने नंबर, ऐसी तो किया हमने। हमने देख लिया कि बार बार वही चीज आ रही है, तो हमने पहले जो प्रॉफिट गिवन था उसका समअप कर लिया साहब। उसका समअप करने के बाद में हमने डिवाइडेड बाई थ्री कर दिया उसको, क्योंकि तीन साल के प्रॉफिट तो एवरेज प्रॉफिट एक साल का निकल के आया। और एक साल में दोनों पार्टनर्स को कितनी सैलरी दी जानी थी, sixty thousand, sixty thousand each, तो साठ और साठ कितना हुआ, एक बीस, तो हमने एक बीस रख लिया, एक बीस को माइनस कर लिया। गलती ये मत कर देना कि एक लाख बीस हजार प्लस एक लाख बीस हजार प्लस एक लाख बीस हजार ऐसे करके माइनस करो, नहीं, एवरेज करके एक साल में कन्वर्ट कर दिया, तो इसलिए इसको भी हमने एक साल का ही लिया। ठीक है मेरे बच्चा, ओके। तो मर्जी आपकी, दो चालीस यहां से निकालो, यहां से निकालो। अब बात ये थी, आप बता रहे थे कि ऐसे क्यों नहीं करना चाहिए, क्या गलती हो जाती है बेटा। अगर ये क्वेश्चन वेटेड एवरेज का होता, अगर ये क्वेश्चन वेटेड एवरेज का होता मेरे बच्चा, और मैं इस तरीके से क्वेश्चन को निकालकर एक बीस माइनस कर देता तो क्वेश्चन का आंसर गलत आता। वेटेड एवरेज के केस में हमें ऐसे प्रॉफिट निकालने पड़ते और ऐसे प्रॉफिट निकालने के बाद में फिर हम उसका वेट करते। ठीक है, वेट में वन टू थ्री वेट देते हैं ना, तो इन that case अगर क्वेश्चन वेटेड एवरेज का होगा तो फिर हम ये ऑल्टरनेट नहीं लगाना चाहिए, हमें एवरेज निकाल के फिर माइनस नहीं करना चाहिए। वेटेड एवरेज का क्वेश्चन है तो हमें इंडिविजुअली सबका अलग अलग लेना पड़ेगा, नहीं मेरे बच्चा क्वेश्चन गलत आ जाएगा। इसलिए मैंने ये वाला भी किया है और मैं प्रीफर करूंगा आप ऐसे ही करने की आदत डालें, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, हो जाएगा। कैलकुलेशन भी आपकी स्ट्रॉन्ग होंगी, इससे जल्दी जल्दी कैलकुलेशन करनी आ जाएगी। तो हमारा एडजस्टेड एवरेज प्रॉफिट कितना आया, दो लाख चालीस हज़ार। लोग नॉर्मली कितना कमा रहे हैं, एक लाख पचास हज़ार। तो बताओ जरा, कंपैरिजन करके बताओ लोगों को कि आप कहाँ हो। हम लोगों से कहेंगे देखो हम कितना शिल्पा शेट्टी प्रॉफिट कमा रहे हैं, कितना super profit कमा रहे हैं, दिखाई नहीं दिया, हम कितना super profit कमा रहे हैं। तो आप बोलोगे एडजस्टेड एवरेज प्रॉफिट आप में से हम माइनस कर देंगे नॉर्मल प्रॉफिट को। तो एडजस्टेड एवरेज प्रॉफिट हमारा कितने का निकाला था, अभी तो निकाला हमने, बताओ जरा जल्दी से कितने का निकाला, दो चालीस का निकाला। अभी पीछे वाला पेज कहाँ गया, ये रहा, दो लाख चालीस हजार, और ये कितना, एक लाख पचास हजार, तो कितना आया super profit, नब्बे हजार। और goodwill क्या बोलती है, goodwill बोलती है कि super profit का आप इंटू कर दोगे number of years purchase, years लिखा है वाई नहीं है, तो नब्बे हजार इंटू दो, इसका मतलब एक लाख अस्सी हजार की goodwill. तीन नंबर में क्वेश्चन बोर्ड में आया हुआ है 2019 में, 2019 में क्वेश्चन आया हुआ है थ्री मार्क्स में, थ्री मार्क्स में आया है, तीन में या चार में आया होगा मैक्सिमम मेरे हिसाब से जितना मुझे याद है। सीबीएसई वैल्यूएशन के टाइम पे मैं जब था तो तीन नंबर में ही लगभग आया है, ठीक है। तीन मार्क्स में ये क्वेश्चन आया हुआ है या चार में आया, what ever, यानी कि तीन चार में एक क्वेश्चन जरूर आ जाता है, मैं इतना बताना चाह रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। आपको समझ में आया ये क्वेश्चन 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है board exam में, यानी कि पिछले से पिछले साल का जो पेपर हुआ था उसमें ये वाला क्वेश्चन आया था, जिसमें valuation Of Goodwill का, अ, क्वेश्चन था, जिसका आंसर एक लाख अस्सी हजार आया था। तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए बेटा अलग से 10 इयर्स के लिए कॉपी बना लो, अलग से कॉन्सेप्चुअल कॉपी, उसमें ये सारे क्वेश्चन लिखो और पेपर के टाइम पे इस तरीके के क्वेश्चन को जरूर रिवाइज करो। कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन घंटे वाला निशान जरूर दबाएं ताकि आपको कोई भी हमारी नई वीडियो न्यू नोटिफिकेशन आती है कि हम आपके लिए क्या लेकर आए हैं तो उसकी जानकारी आपको आसानी से मिल जाएगी। कमेंट सेक्शन में अपनी वैल्यूएशन फीडबैक हमें ज़रूर दें। अब आपके वैल्यूएशन फीडबैक हमारे लिए बहुत ज़रूरी हैं, आपके लिए भी ज़रूरी हैं, हमें पता चलता रहेगा आप क्या चाहते हैं, तो अकॉर्डिंगली हम प्लान करेंगे आपके लिए कि अगर इस तरीके से रिक्वायरमेंट है तो जितनी बच्चों की ज़्यादा वेटेज होगी उस वेटेज के हिसाब से फिर हम सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करेंगे। जब तक के लिए घर पे रहिए, सेफ रहिए। जय हिंद, भारत माता की जय।